हेलो फ्रेंड्स, मैं अनिल कुमार गुप्ता आपके अपने YouTube channel dream tech engineers पर स्वागत करता हूं। आइए हम बात करते हैं HYDRAULICS एंड HYDRAULIC MACHINES के बारे में, जो डिप्लोमा में मैकेनिकल और सिविल दोनों ब्रांच में क्या किया जाता है, पढ़ाया जाता है। ये तो हम पहले बात करेंगे HYDRAULICS होता क्या है। तो देखिए, HYDRAULICS को हिंदी में बोलते हैं द्रव्य इंजीनियरिंग। तो जो द्रव्य इंजीनियरिंग है ये सब्जेक्ट, वो विज्ञान की एक शाखा है। क्या है? विज्ञान की एक शाखा मतलब साइंस का एक ब्रांच है, जिसके अंतर्गत द्रवों के प्रवाह, द्रवों पर लगने वाले दाब और द्रवों से चलने वाली मशीनें, hydraulic jack, hydraulic ram, hydraulic press, turbine, boiler तथा जो HYDRAULICS द्वारा, जो पानी के द्वारा विद्युत उत्पन्न किया जाता है, जो आपके घर में लाइट जा रहा है, तो इसके उत्पन्न करने के तीन चार तरीके हैं। जो मेन होता है ये कोयला द्वारा होता है, कोयला तो जला के, और एक होता है जो पानी को इकट्ठा किया जाता है और उसको एक TURBINE में भेजकर वो TURBINE शाफ्ट को घुमाता है। ये प्रोसेस आगे आपको पढ़ाया जाएगा। तभी हम ये बताना चाहते हैं कि HYDRAULICS में क्या-क्या पढ़ाया जाता है और ये क्या है। तो देखिए, हाइड्रोलिक का डेफिनेशन तो आपको मालूम हो गया। HYDRAULICS विज्ञान की एक शाखा है जिसके अंतर्गत द्रवों के प्रवाह, द्रवों पर लगने वाले बल तथा इसके गुण का और द्रवों के द्वारा चलने वाले मशीनों का अध्ययन किया जाता है। तो पहले हम इसमें बात करेंगे कि इसकी आवश्यकता क्यों, हम क्यों पढ़े HYDRAULICS एंड HYDRAULIC MACHINES। बिना ज़रूरत का कोई भी काम नहीं किया जाता है, कोई भी इंसान बिना फायदे बिना ज़रूरत से कोई काम नहीं करता है। अगर आप पढ़ना चाहते मनु ये सब्जेक्ट में दिया है तो इसकी कोई ना कोई ज़रूरत तो होगी। तो देखिए, हाइड्रोलिक के अंतर्गत हम ये पढ़ते हैं कि तरल का गुण क्या होता है, वो कैसे बिहेवियर उसका क्या होता है, वो कैसे फ्लो करता है। और इसमें हम लोग पंप के बारे में, पंप कैसे काम करता है, नलकूप कैसे काम करता है, ये नॉर्मल यूज वाले चीज़ें हैं। समरसेबुल कैसे काम करता है, समरसेबुल में कौन-कौन से पार्ट लगे हुए होते हैं, ये सब हम लोग इसी सब्जेक्ट के अंदर क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो पहले हम बताएंगे फ्लूइड क्या होता है। इसमें, इसमें पहला आप लोगों का हेडिंग है फ्लूइड।
देखिए यहाँ पर लिखा है फ्लूइड। फ्लूइड को क्या बोलते हैं? तरल। हिंदी में इसको बोलते हैं तरल। हाँ, तो फ्लूइड क्या होता है? जिसमें बहने का गुण हो, जिसमें फ्लो करने का गुण हो। तो एग्जाम्पल में ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो बह जाता है? जो ये ब्लड है हमारे शरीर में, ये क्या है? बहता है। तो ये ब्लड क्या हो गया? फ्लूइड हो गया। पानी है, वो भी क्या है? फ्लूइड है। पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, वो भी बह जाता है। हमारे रूम में सिलेंडर रखे हैं, वो भी कभी-कभी लीकेज होके बह जाता है, तो वो क्या है? फ्लूइड है। कोलगेट हम लोग दाबते हैं, वो बहता है, तो ये सब क्या है? फ्लूइड है। और फ्लूइड पर चलने वाली जो मशीनें होती हैं उसमें क्या किया जाता है कि स्टैंडर्ड क्वालिटी का उसमें एक लिक्विड डाला जाता है। अब देखिए फ्लूइड के तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है ठोस होता है, दूसरा द्रव होता है और तीसरा क्या होता है? गैस होता है। तो जो ठोस में फ्लूइड होता है, कैसे आप कोलगेट सुबह सुबह करते हैं तो क्या है? ठोस फ्लूइड है, वो भी बहता है, लेकिन उसको देखे होंगे आप लोग वो सॉलिड अवस्था में रहता है। समझ में आ रहा है? और जो लिक्विड में हो गया, डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, मिट्टी का तेल गांव में होता है, शहर में होता है, मिट्टी का तेल हो गया, और सरसों का तेल हो गया, ऐसे बहुत से तेल होते हैं। इंजन ऑयल हो गया, ब्रेक ऑयल हो गया, स्टेयरिंग ऑयल हो गया, टेक्निकल में स्टेयरिंग ऑयल है, गियर बक्सा ऑयल लगाता है, डिफरेंशियल ऑयल होता है, बहुत प्रकार की ऑयल होते हैं। तो वो क्या है? वो लिक्विड है। आया आप लोग देखे होंगे कभी ग्रीस का नाम सुने होंगे, वो भी फ्लूइड ही है लेकिन वो सॉलिड। और गैस में क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन हो गया, आर्गन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, सीएनजी गैस हो गया। समझ में आ रहा है? ये सब गैस क्या है? ये सब गैस के अंतर्गत आते हैं। ऐसे बहुत से हीलियम हो गया, जो गुब्बारे में डाल के गुब्बारे मतलब गुब्बारे में डाला जाता है, वो हीलियम गैस हो गया। जो तो ये फ्लूइड कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का, ये समझ में आ गया होगा। अब हम सबके बारे में एक अध्ययन करेंगे आगे। तो इसी बीच हम बताना चाह रहे हैं कि हाइड्रोलिक मशीन का हम यूज क्यों करें, हम मैकेनिकल मशीन का क्यों नहीं यूज करें। तो देखिए आप हम बता रहे हैं यहाँ पर जो हाइड्रोलिक मशीनें होती हैं वो पढ़ना क्यों ज़रूरी है, इसका आखिर लाभ क्या है, एडवांटेज क्या है, प्रॉफिट क्या है, उसके बारे में हम बताएंगे। देखिए यहाँ पर एक कार है जो कि बी एम डब्ल्यू है, तो ये कार का क्या हो गया, मान लीजिए इसमें लगे होते हैं नीचे बहुत पार्ट होते हैं, कमानी हो गया जिसको पत्तीदार स्प्रिंग या लीफ स्प्रिंग बोला बोला जाता है, लीफ स्प्रिंग, वो टूट गया, या इस पहियों को पहिया है जो पंचर हो गया, या ये टायर ख़राब हो गया, तो इसको क्या करना पड़ता है, निकालना पड़ता है। तो देखिए हम या आप लोग कोई बॉलीवुड बॉलीवुड के हीरो थोड़े हो कि ऐसे पकड़ोगे कले उठा दोगे, एक लोग निकाल लेंगे। रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता, वैसा केवल मूवी में दिखाया जाता है। रियल लाइफ में अगर मान लीजिए तो बी एम डब्ल्यू बहुत भारी, अगर कोई ट्रक हो बस हो, वो बहुत भारी होता है, बीस लोग भी मिले तो नहीं उठा पाएंगे। तो उसके लिए मशीनें बनाई गई। तो पहले मशीनें थी वो मैकेनिकल सिद्धांत पर यांत्रिक मशीनें हुआ करती थी। कैसे स्क्रू जैक होता था तो वो भी इसको उठाने का काम करता था, लेकिन उसमें फोर्स बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता था। एक लोग या दो लोग मिल के उसको घुमाना पड़ता है, उसमें एक थ्रेड कटा रहता है। देखिए पहले स्क्रू जैक आता था, स्क्रू जैक में क्या होता था, ज़्यादा ताकत की ज़रूरत पड़ती है। अगर हमारे जैसा दुबला पतला आदमी उसको घुमाने में बहुत दिक्कत होती थी। तो विज्ञान ने थोड़ा प्रोग्रेस किया और वहाँ पर HYDRAULIC JACK ले दिया। तो HYDRAULIC JACK क्या है, हम दो उंगली से केवल थोड़ा मतलब एकदम सिंपली तरीका से एक चार साल का बच्चा भी इस कार को उठा लेगा। हॉलीवुड वाले या बॉलीवुड वाले हीरो को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल मार्केट से एक HYDRAULIC JACK लगाइए, लेकर आइए, इसके पहिए के मतलब जहाँ सपोर्टर रहता है फ्रंट एक्सल या रियल एक्सल पर लगा के अब उसको प्रेस करना होता है, ऊपर नीचे प्रेस करिए, ये क्या करेगा, उठ जाएगा। समझ में आया ये बात? और इसका यूज है जैसे प्रेजेंट में हाइड्रोलिक वाला ट्रैक्टर चल रहा है, आपके घर मिट्टी गिराना है, तो पहले क्या होता था कि चार पांच मजदूर ढूंढना पड़ता था, फिर क्या करते थे वो मिट्टी को ट्राली में ला देते थे और फिर आपके द्वार पे आके फिर वो मिट्टी को क्या करते थे, कुदाल से फावड़ा से उतारने उतारते थे। लेकिन प्रेजेंट में वहाँ पे भी हाइड्रोलिक आ गया है, हाइड्रोलिक ट्राली आ गई हैं, जो क्या करता है, जो उसमें ड्राइवर होता है उसमें एक उसमें एक हैंडल दिया होता है जिसको आपको ऐसे उठाना होता है और आपकी ट्राली का माटी तुरंत मात्र एक से दो मिनटों में क्या होता है, गिर जाता है। ऐसे आपके जीवन में जैसे जेसीबी है, मान लीजिए यही जो भी घर हो पुराने हो गए, पहले तोड़ने में महीनों दो महीना लग जाता था, लेकिन प्रेजेंट में एक जेसीबी लेकर जाइए और एक दिन के अंदर पूरा तोड़ ताड़ के अलग कर देगा। मान लीजिए गड्ढा खोद देना है तो जो गड्ढा अगर आप एक मजदूर दस बीस दिन में करें, वो आपका हाइड्रोलिक जो मशीनें हैं वो एक घंटे के अंदर करके रेडी कर देंगे। पहले इंसान बोरिंग करता था तो इंसान को बोरिंग करने में लगभग दो से तीन दिन लगता था, लेकिन अब बोरिंग करने वाला भी हाइड्रोलिक मशीनें आ गई हैं जो एक घंटे में पूरी बोरिंग करके आपका नलकूप हो गया या सरकारी नल का जो भी हो या समरसेबुल हो, बैठा के चले जाएंगे। तो इसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज है। और इस हाइड्रोलिक सब्जेक्ट के अंतर्गत हम लोग पाइप के बारे में पढ़ेंगे, पाइप कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। और कुछ वैज्ञानिक हैं, महान वैज्ञानिक, पास्कल हो गए, बर्नौली थ्योरम हो गया, ये सब इसी में पढ़ेंगे। और जो लिक्विड के बीच में जो फोर्स लगता है, ससंजक बल, असंजक बल, ये सब मतलब बहुत चीज़ें हैं जो आप लोगों को इसमें पढ़ना है। तो हमारा आगे के वीडियो आप लोग देखते रहिए, एक एक करके सभी टॉपिक पर बात होगी। अभी ये केवल हाइड्रोलिक का इंट्रोडक्शन था। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद। और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। आज हम जा रहे थे और एक नदी के किनारे गए, वहाँ पर एक माता जी मिली। उन्होंने कहा कि जो जो DREAM TECH चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके घर एक बढ़िया न्यूज आएगा। एक लड़के ने हमारा चैनल को सब्सक्राइब किया तो उसके घर बीस लाख रुपये मिल गए।